हाय फ्रेंड्स, आज आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ 44 size kurti farma cutting. तो मैंने आर्ट पेपर ले लिया है cutting करने के लिए और ये है फुल मेजरमेंट, स्क्रीन पे आप लोग देख सकते हो। तो मैं पहले cutting करूँगी फ्रंट पार्ट। तो मैंने शोल्डर लिया है सेवन इंच, शोल्डर मैंने सेवन इंच लिया है। ये जो कुर्ती होगा ज़्यादा डीप नहीं है, इसलिए मैंने शोल्डर लिया है सेवन इंच और आर्म होल लिया है सेवन पॉइंट फाइव इंच और चेस्ट है फोर्टी फोर इंच। फोर्टी फोर को फोर से डिवाइड करने से होता है इलेवन इंच। तो मैंने एक मार्किंग कर दिया है और एक्स्ट्रा ले लूँगी टू इंच। तो हो गए है। और फ्रंट पार्ट में आर्म होल की गुलाई के लिए मैंने वन इंच ले लूँगी। इस तरह से अभी गुलाई का शेप दे दूँगी। और नेक विथ लिया है 2.5 इंच, नेक का चौड़ाई मैंने 2.5 इंच लिया है। और फ्रंट नेक का डीप लिया है सिक्स इंच। अभी इसमें गुलाई का शेप दे दूंगी। तो गुलाई का शेप देना हो गया है। अभी कमर के लिए मार्किंग कर दूंगी। तो जो शोल्डर है, शोल्डर से 15 इंच नीचे मैंने कमर के लिए मार्किंग किया है और 21 इंच में हिप के लिए मार्किंग किया है। और हमारा कमर था 40 इंच, 40 को 4 से डिवाइड करने से होता है 10 इंच। इस तरह से मार्किंग कर दिया है। हिप है 46 इंच, 46 को 4 से डिवाइड करने से होता है 11.5 इंच। अभी इस तरह से मैं मार्किंग कर दूंगी, मतलब शेप दे दिया है। और एक्स्ट्रा ले लूँगी टू इंच। आप लोग चाहे तो वन इंच डेढ़ इंच एक्स्ट्रा ले सकती है, लेकिन ये जो फर्मा है, फर्मा मुझे एक दीदी ने रिक्वेस्ट किया था कि 44 साइज का farma cutting देने के लिए, तो उसी दीदी के लिए मैंने बनाया हुआ है। तो मुझे पता नहीं है कि एक्स्ट्रा कितना रखना चाहिए, तो मैंने टू इंच एक्स्ट्रा रख दिया है। और इस तरह से सीधा मार्किंग कर दिया है नीचे से, और नीचे से जितना चाहे इतना लंबा कर सकती है, कोई बात नहीं। तो मेरा ये जो फ्रंट पार्ट है वो मार्किंग करना कंप्लीट हो गया है। अभी इसको cutting भी कर लूँगी। और मेरे यूट्यूब चैनल पर हर साइज़ का blouse, kurti cutting and stitching video upload है, आप लोग नहीं देखे तो जाके ज़रूर देखिएगा। एंड जो लोग cutting एंड स्टिचिंग सीखना चाहती है वो लोग मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा cutting एंड स्टिचिंग सीखने के लिए। तो मेरा ये जो बैक मतलब फ्रंट पार्ट है वो cutting करना कंप्लीट हो ही गया है। अभी बैक पार्ट भी cutting कर लूँगी। तो जो फ्रंट पार्ट का फर्मा है, फ्रंट पार्ट की फर्मा को मैंने बैक पार्ट में रख दूंगी, मतलब एक्स्ट्रा और जो आर्ट पेपर है इसमें रख दूंगी, रख के मार्किंग कर लूँगी चारों ओर।
और फ्रंट पार्ट से बैक पार्ट ज़्यादा डिफरेंट नहीं होता है, सिर्फ जो आर्म होल का साइड है, फ्रंट साइड में आर्म होल का गुलाई का शेप देना चाहिए वन इंच में और बैक साइड में आर्म होल का गुलाई का शेप देना चाहिए वन पॉइंट फाइव इंच में। और जो फ्रंट बैक पार्ट का गुलाई है, मतलब नेक का जो डीप है, आप लोग जितना चाहे इतना रख सकती हैं। तो साइड से मैंने इस तरह से मार्किंग कर दिया है और नेक के लिए भी मैंने मार्किंग कर दिया है। और फिर से मैंने नेक विथ ले लूँगी 2.5 इंच, 2.5 इंच ले लिया है नेक का चौड़ाई। और नेक का डीप लिया है मैंने 5.5 इंच। बैक नेक का जो डीप है वो मैंने ज़्यादा नहीं रखा है, 5.5 इंच रखा है। अभी जो आर्म होल है, आर्म होल का लंबाई मैंने 7.5 इंच रखा है। और जो बैक पार्ट का गुलाई का शेप है वो मैंने डेढ़ इंच दे दूँगी, क्योंकि ये तो फ्रंट पार्ट का गुलाई का शेप दिया था ना, तो अभी बैक पार्ट का भी गुलाई का शेप दे दिया है मैंने। बैक बैक पार्ट का गुलाई का शेप होता है 1.5 इंच। तो मेरा ये जो बैक पार्ट है वो भी मार्किंग करना कंप्लीट हो गया है। अभी मैं उसको कटिंग कर लूँगी। मैं आप लोगों को जैसे दिखा रही हूँ आप लोग वैसे ही कटिंग करेंगे तो आपका जो कुर्ती है वो हंड्रेड परसेंट नहीं थाउजेंड परसेंट गारंटी के साथ बोलती हूँ, फिनिशिंग के साथ फिटिंग होगा। तो मेरा ये जो बैक पार्ट है वो हो गया है और ये है फ्रंट पार्ट। तो इसमें मैं लिख भी दूंगी कि कौन सा फ्रंट पार्ट है कौन सा बैक पार्ट है। तो मैंने front part and back part लिख दिया है। अभी सिर्फ स्लीव कटिंग करना बाकी है, तो स्लीव के लिए मैं मेजरमेंट ले लूँगी। और जितना जितना हमारा चेस्ट है इतना इतना मैंने लिख दिया है। हमारा चेस्ट 44 साइज़ है और कमर है 40 साइज़ और हिप है 46 साइज़। तो ये हो गए हैं। अभी मैं जो स्लीव है स्लीव के लिए मेजरमेंट ले लूँगी। और जहाँ जहाँ कमर था और हिप था इसमें मैं छोटा छोटा सा इस तरह से काट भी लगा दिया है ताकि सिलाने के टाइम में आसानी हो सिलाई करना। और आप लोग देख सकते हो जो फर्मा है वो बैक पार्ट से फ्रंट पार्ट हाफ इंच अंदर रखते हुए कटिंग किया है मैंने। अभी जो बैक पार्ट है बैक पार्ट से मैंने इस तरह से जो स्लीव है स्लीव के लिए मेजरमेंट ले लिया है। ऊपर से हाफ इंच छोड़ते हुए मेजरमेंट लिया है स्लीव के लिए, तो आया है इलेवन इंच।
तो जो पेपर है, पेपर को मैंने इस तरह से टू फोल्ड किया है तो इलेवन इंच पे में रखा है और स्लीव का लंबाई रखा है मैंने एट इंच। आप लोग जितना चाहे इतना लंबाई रख सकते हैं, लेकिन मैंने एट इंच ही लंबाई रखा है और उसको इस तरह से सीधा लाइन ड्रा कर दिया और थ्री पॉइंट फाइव में नीचे और एक मार्किंग कर दिया मैंने और उसको मैंने इस तरह से सीधा कर लूँगी। और ये साइड से मैंने टू इंच पे एक मार्किंग कर दिया है और ऊपर की साइड से मैंने डेढ़ इंच पे और एक मार्किंग कर दिया है। अभी दोनों मार्किंग को मैंने इस तरह से मिला दूंगी और जो स्लीव है उसका गुलाई का शेप दे दूंगी। तो गुलाई का शेप देना हो गया है और मुहुरी आप लोगों का जितना है इतना ले लेना। तो मेरा जो मुहुरी था वो मैंने सिक्स पॉइंट फाइव इंच लिया है और एक्स्ट्रा ले लिया मैंने टू इंच। अभी उसको इस तरह से मार्किंग कर दिया है। तो और मुहुरी के लिए मैंने एक इंच इस तरह से फोल्ड करते हुए cutting करूँगी। तो मेरा मार्किंग करना कंप्लीट हो गया है। अभी मैं cutting कर रही हूँ और स्लीव का फ्रंट साइड में हाफ इंच अंदर रखते हुए cutting करना चाहिए। एक पार्टों में स्लीव का हाफ इंच अंदर रखते हुए cutting करना चाहिए। तो मैंने cutting भी कर लिया है। तो ये स्लीव रेडी हो गया है। तो मैंने सारे पार्टों में लिख भी दिया है कि 44 साइज़ का है। और आप लोगों को मेरा ये cutting का वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। Bye, thanks For Watching.